हेलो दोस्तों तो दोस्तों आज का जो हमारा पौधा है वो है गुलाब का पौधा। तो जैसा कि दोस्तों गर्मी अभी बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो रही है तो क्या आपकी भी जो गुलाब के पौधे हैं उसकी पत्तियां पीली होकर झड़ रही है, उसमें आपको ब्लैक स्पॉट देखने को मिल रहे हैं, या फिर जो है पौधा है दोस्तों वो मुरझा रहा है, या फिर कोई पौधे ऐसे हैं जो पूरा पौधा ही ख़राब हो चुका है, या फिर जो है दोस्तों पत्तियाँ जो भी बची हुई हैं वो झुलस गई हैं और झुलस के गिर रही हैं और ब्रांचेज जो हैं वो सूखने लगे हैं। तो आपको ऐसे पौधे में क्या काम करना है दोस्तों और कौन सा न्यूट्रिशन देना है, कैसे आपको अपने पौधे की इलाज करना है जिससे जो है दोस्तों हमारा जो पौधा है वो फिर से नई ग्रोथ के लिए एक्टिव हो जाए, उसमें न्यू न्यू जो है दोस्तों इस तरह से सूट से आने लगे और हमारा जो पौधा है दोस्तों वो फिर से हेल्दी हो जाए और पूरा ही घना हो जाए।
तो इस वीडियो में जो है दोस्तों मैं आप सभी को पूरा ही जानकारी देने वाली हूँ कि आपको कौन से काम करने हैं और कौन सा न्यूट्रिशन जो है दोस्तों अभी अपने पौधे को देना है। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें तभी जो है दोस्तों आपको समझ में आएगा। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ किरण और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल छोटी सी बगिया में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपके पास इस तरह के पौधे हैं दोस्तों जो पूरे ही खराब होने के कगार पे आ चुके हैं, जिसमें कोई भी पत्तियां नहीं बची है, तो आपके लिए जो है दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में जो है दोस्तों मैं आप सभी के साथ कुछ टिप्स भी शेयर करने वाली हूँ, जिस टिप्स को फॉलो करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तभी जो है दोस्तों आप इस गर्मी में अपने गुलाब के पौधे को बचा सकोगे। अगर आप गुलाब के पौधे को जो है दोस्तों गर्मी के सीजन में खुले छोड़ देते हो धूप में, तो अक्सर आप देखोगे कि आपका जो गुलाब का पौधा है वो जो है दोस्तों जलने लगता है, उसकी जितनी भी सारी जो नई ब्रांचेज आती है वो भी जलने लगती है। और अगर आप उसको शेडी वाली जगह में छोड़ रहे हो तो भी जो है दोस्तों कभी-कभी देखने को मिलता है कि उसमें जितनी भी सारी जो नई ब्रांचेज आ रही है वो जल जलने लगती है या फिर पत्तियाँ पीली पड़ने की समस्या होती है। तो वो किस कारण से होती है दोस्तों, उसमें ज़्यादा पानी देने के कारण से होती है या फिर जो है दोस्तों कम पानी मिलने के कारण से होती है। तो हमें गुलाब के पौधे की जो है दोस्तों बहुत ही अच्छे से केयर करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि गुलाब का जो पौधा होता है वो बहुत ही ज़्यादा केयरिंग प्लांट और सेंसिटिव प्लांट होता है। अगर आप उसकी अच्छे से देखभाल नहीं करोगे दोस्तों तो गुलाब का जो पौधा होता है वो बहुत ही जल्दी खराब हो जाता है। तो मेरा जो गुलाब का पौधा था दोस्तों वो गर्मी जब स्टार्ट हुई थी तो लगभग कुछ पौधे जो है वो ख़राब होने स्टार्ट हो गए थे, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे इन पौधे को। तो इनमें जो है दोस्तों मैं क्या काम की थी, जो मेरा पौधा जो है वो फिर से नई नई सूट्स निकाल रहा है और देख सकते हैं कितना अच्छा जो है मेरा पौधा हेल्दी हो रहा है और एकदम घना हो रहा है। आज मैं आप सभी को भी बताऊंगी। तो अभी गर्मी में जो है दोस्तों सबसे पहले आपको अपने गुलाब के पौधे को पूरे दिन भर का धूप में नहीं रखना है। अगर आप दिन भर का धूप में रखोगे तो जेन्युइन है कि आपका पौधा जो है वो ख़राब होगा ही होगा। तो आपको जो है दोस्तों शेडी वाले एरिया में रखना है या फिर आपको ग्रीन नेट लगा लेना है, उसके नीचे ही रखना है।
आप गुलाब के पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा दो से अढ़ाई घंटे का ही धूप दिलाएं, वो भी नॉर्मल धूप, पूरे डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें। तो पहला काम आपको यही करना है दोस्तों कि अपने जो पौधे हैं उसको धूप वाले एरिया में नहीं रखना है, छाई एरिया में रखना है। तो चलिए मैं अब, अब बताती हूँ आप सभी को कि आपको दूसरा काम क्या करना है। दूसरा काम आपको अपने पौधे में जो करना है दोस्तों वो यह करना है कि उसमें जितनी भी सारी जो ब्रांचेज आई हुई हैं, जो सूख रही हैं, या फिर जितनी भी सारी फ्लावर हैं वो खिल चुकी हैं और पत्तियां पीली होके जो ब्रांचेज अगर सूख के ब्राउन ब्राउन हो चुकी है तो आपको उनको क्या करना है, उनको आपको अपने पौधे में नहीं रखना है। उनको आज जितना जल्दी हो सके जो, जो है दोस्तों आप उसको कट करके हटा दें, क्योंकि वो जो है दोस्तों हमारे पौधे को ग्रोथ होने नहीं देती है, हमारे पौधे को आधा से ज़्यादा न्यूट्रिशन को वही ले लेती है। तो हमें कोई भी सूखी हुई ब्रांचेज को या फिर सूखने लगी हो उस फ्लावर्स को पौधे में नहीं रखना होता है। तो सबसे पहले आप क्या करें, उसकी कटाई छटाई कर ले। गुलाब के पौधे की जो है दोस्तों कटाई छटाई हमें हर सीजन पे करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप उसकी कटाई छटाई नहीं करोगे तो उसका जो ग्रोथिंग हार्मोन है दोस्तों वो एक्टिव नहीं होता है, तो फिर वो न्यू न्यू ग्रोथ नहीं लाता है। तो जब भी आप उसकी कटाई करोगे तो क्या होगा, उसका ग्रोथिंग हार्मोन एक्टिव होगा, तो फिर उसमें जो है दोस्तों न्यू न्यू ग्रोथ आना स्टार्ट हो जाएगी। देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ से कट किया हुआ है तो कितनी सुंदर यहाँ से जो दोस्तों न्यू ग्रोथ आ रहा है। उसी तरह से इसमें भी देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ मैंने कट किया हुआ है तो यहाँ से देख सकते हैं कितना ही सुंदर जो है वो न्यू ग्रोथ आया हुआ है। यहाँ से भी देख सकते हैं कितना सुंदर नया ग्रोथ आया हुआ है। जब भी आप कटाई छटाई करोगे तो उसका ग्रोथिंग हार्मोन एक्टिव हो जाता है दोस्तों, और फिर वो न्यू न्यू ग्रोथ बहुत ही अच्छा लाने लगता है। तो आप कोई भी फिजूल ब्रांचेस को ना रखें या फिर कोई भी फूल जो है वो खिल के खत्म हो चुकी है उनको ना रखें। उनको इस तरह से जो है दोस्तों आप तोड़ के भी हटा सकते हैं और या फिर आप जो है दोस्तों इसको कट भी कर सकते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की। तो तीसरा पॉइंट हमारा ये है दोस्तों कि आपको जो है अपने पौधे में जितनी भी सारी जो पत्तियां गिरी हुई है उनको आप समय समय पर साफ सफाई करते रहें। आप, आप देख सकते हैं मेरे गमले में कहीं भी जो है वो पत्तियां वगैरह गिरी हुई नहीं है। आपको बिल्कुल भी गमले में पत्तियां वगैरह गिरा के नहीं छोड़ना है दोस्तों। वो सबसे बड़ा कारण होता है हमारे पौधे में बीमारी लाने का और जो है दोस्तों उसको फंगस लगने का। तो आप इस तरह की गलती बिल्कुल भी ना करें। आप अपने पौधे की मिट्टी को हमेशा साफ सफाई रखें। और अगर आप पत्ती से मिल्चिंग का काम किए हो तो फिर जो है दोस्तों आप पत्तियों को रख सकते हो, लेकिन आप एक बात का ध्यान दें कि आप बिल्कुल ही एकदम सूखी हुई पत्तियों से ही मिल्चिंग करें। थोड़ी सी भी पत्ती अगर कच्ची हो तो आप उस पत्ती से जो है दोस्तों मिल्चिंग का काम ना करें। आप इस बात का ध्यान दें। इस तरह से जो है दोस्तों आपको अपने गमले की भी साफ सफाई रखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो अगर आप तीसरा काम कर लिए हो दोस्तों तो चलिए मैं आप सभी को बताती हूँ कि आपको चौथा काम क्या करना है। तो आपको चौथा काम जो करना है वो ये है कि आपको जो है दोस्तों अपने गमले की मिट्टी की समय समय पे गुड़ाई करते रहना है। 10 से 15 दिन में जो है दोस्तों आपको अपने गमले की मिट्टी की गुड़ाई करते रहना है। गुड़ाई करने से क्या होता है दोस्तों, हमारे जो पौधे के रूट्स होते हैं उसको ग्रोथ करने में बहुत ही अच्छे से हेल्प मिलती है। और हमारे पौधे का जब रूट रूट्स ग्रोथ होता है दोस्तों तो हमारा पौधा जो है वो भी अच्छे से ग्रोथ होता है। और अभी जो है दोस्तों हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने पौधे के रूट्स पे ही ध्यान देना है, क्योंकि पौधे का रूट्स अगर हेल्दी रहेगा तो आने वाले सीजन में जो है दोस्तों हमारा पौधा हेल्दी हो ही जाएगा, अभी हेल्दी क्यों ना हो। तो इसलिए जो है दोस्तों अभी हमें ज़्यादा से ज़्यादा रूट्स पे ध्यान देना है और समय समय पर जो है दोस्तों गुड़ाई करते रहना है। 10 से 15 दिन में एक बार गुड़ाई करते रहना है। उससे क्या होगा, उससे हमारे पौधे की मिट्टी को जो है दोस्तों वो हवा मिलेगी, ऑक्सीजन मिलेगा, उसका संचार अच्छे से होगा। तो उसमें अगर बैक्टीरिया वगैरह लगी है तो धूप मिलेगा तो वो भी जो है दोस्तों बहुत ही तेज़ी से दूर हो जाएगा। फिर हमारा पौधा जो है दोस्तों हेल्दी हो जाएगा और तंदुरुस्त हो जाएगा। भी जो है दोस्तों इस गर्मी को वो झेल पाएगा और पूरा ही स्वस्थ रहेगा। ये जो चार पॉइंट मैंने आप सभी के साथ शेयर किया दोस्तों, ये जो चारों पॉइंट थे, ये हमारे पौधे को ग्रोथ कराने में और फिर से घना करने में जो है दोस्तों बहुत ही यूजफुल काम आने वाले हैं। तो इन चारों पॉइंट को करना आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इन चारों पॉइंट को अगर आप नहीं करोगे तो धीरे धीरे जो है, जो दोस्तों आपका जो गुलाब का पौधा है वो सूखने लगेगा। उसमें अगर कोई भी पत्तियाँ नहीं बची है तो भी आप इन काम को करोगे दोस्तों तो उसमें जो है दोस्तों न्यू न्यू पत्तियाँ आना शुरू हो जाएगी। बस अब जो मैं आप सभी को बताने जा रही हूँ, आपको जो है अपने पौधे को क्या खिलाना है। अभी गर्मी में जो है दोस्तों कौन सा न्यूट्रिशन आपको अपने पौधे को देना है, जिसके कारण से जो है दोस्तों वो इस तरह की न्यू न्यू सूट्स लाना शुरू कर दे। अगर पौधे में जो है दोस्तों कोई भी पत्तियाँ नहीं बची है तो उसको न्यू न्यू सूट्स लाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नई नई ब्रांचेस लाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं तो जो है दोस्तों वो हमारा जो पौधा है वो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया अच्छे से नहीं कर पाएगा तो फिर वो अपना खाना ही जो है दोस्तों नहीं बना पाएगा तो फिर पौधा जो है वो ग्रोथ कैसे करेगा। तो इस तरह जब इस तरह की सिचुएशन देखने को मिलती है दोस्तों कि हमारा जो पौधा है उसमें सारा ही पत्तियाँ जब खत्म हो जाता है तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा इसी बात पर ध्यान देना होता है कि उसमें उसमें जो है हम न्यू न्यू ग्रोथ कैसे लाएँ। अगर न्यू ग्रोथ नहीं लाएँगे तो हमारा पौधा धीरे धीरे जो है वो सारे ही ब्रांचेस को सुखाने लगता है और इसी कारण से जो होता है दोस्तों हमारा पौधा खराब हो जाता है और फिर सर्वाइव नहीं कर पाता है। तो हमें अभी ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है अपने पौधे की ग्रोथ में। तो उसके लिए हम जो न्यूट्रिशन देंगे दोस्तों वो है नाइट्रोजन का सोर्स, क्योंकि पौधे को ग्रोथ करने ग्रोथ करने के लिए जिस न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है दोस्तों वो है नाइट्रोजन। अगर उसको नाइट्रोजन का सोर्स मिलेगा तो वो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करेगा और फ्लावरिंग के लिए भी रेडी होगा। लेकिन अभी गर्मी में हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करना है कि उससे हमें फ्लावरिंग नहीं लेना है। जो भी हमारे छोटे प्लांट्स हैं उनसे हमें फ्लावरिंग बिल्कुल भी नहीं लेना है दोस्तों। अगर आपके पौधे बड़े हैं, हेल्दी हैं तो आप उनसे फ्लावरिंग ले, और आपके पौधे जो भी छोटे हैं और जो डोरमेंसी पीरियड में चले गए हैं, जिसकी पत्तियाँ झड़ गई हैं, इस तरह की सिचुएशन आई हुई है, तो आप उनसे फ्लावरिंग बिल्कुल भी ना ले। तो अभी आप उनसे पे ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ पे ध्यान दें। तो चलिए मैं आप सभी को अब बताती हूँ कि आपको कौन सा न्यूट्रिशन इसमें देना है। आज मैं आप सभी को जो fertilizer बताने वाली हूँ दोस्तों वो बहुत ही साधारण है और सारे ही लोगों के घर में बहुत ही आसानी से उपलब्ध भी हो जाता है, क्योंकि सारा ही लोग जो है दोस्तों अपने किचन में इस चीज़ का इस्तेमाल करते ही करते हैं। तो चलिए मैं आप सभी को बता देती हूँ कि वो जो fertilizer है वो क्या है। तो देख सकते हैं दोस्तों वो जो fertilizer है वो है ये चाय की पत्ती और ये हल्दी। ये हल्दी जो है दोस्तों हमारे पौधे में कहीं पे भी अगर फंगस वगैरह, कीड़े वगैरह कुछ भी लगे हैं तो उससे जो है दोस्तों हमारे पौधे को बचाव करता है और इसकी इम्यूनिटी को भी बहुत ही अच्छे से बूस्ट करता है। और हमारा पौधा का अगर इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग रहेगा दोस्तों तो हमारा पौधा गर्मी में बहुत ही अच्छे से झेल जाएगा, क्योंकि अभी गर्मी में फंगस वगैरह लग जाता है बहुत ही तेज़ी से, इसीलिए हमारा पौधा जो है वो खराब हो जाता है। तो ये जो है दोस्तों हमारे पौधे को उस तरह की दिक्कत से बचाएगी। और चाय पत्ती में जो है दोस्तों बहुत ही अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन का सोर्स पाया जाता है और नाइट्रोजन के सोर्स के कारण ही जो है दोस्तों हमारा पौधा जो है वो बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ करने लगता है और एकदम अच्छी अच्छी ग्रोथ करने लगता है। मैं जो है दोस्तों अपने सारे ही पौधे में इसी तरह की इलाज की थी, जो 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 पौधे पौधे में इस तरह की दिक्कत आ रही थी। मैंने सारे ही पौधे में इसी तरह से इलाज किया हुआ था और मेरे पौधे में आप रिजल्ट देख सकते हैं कितना ही अच्छा रिजल्ट आया हुआ है और कितना ही अच्छा जो है दोस्तों मेरा पौधा ग्रोथ कर रहा है। तो आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है और कितनी क्वांटिटी में करना है, चलिए मैं आप सभी को बता देती हूँ। और जो है दोस्तों चाय पत्ती में टेनिक एसिड भी पाया जाता पाया जाता है, जो हमारे पौधे को जो है दोस्तों ग्रोथ करने में बहुत ही अच्छे से हेल्प मिलता है और इसके ड्रेनेज सिस्टम को भी अच्छा बना देता है और हमारी गमले की मिट्टी की को भी जो है दोस्तों चाय पत्ती उपजाऊ बना के रखती है। और कोई भी पौधे को ग्रोथ करने के लिए जो है दोस्तों जो भी फ्लावरिंग प्लांट होती है उनको ग्रोथ करने के लिए उनकी मिट्टी का एसिडिक होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है और चाय पत्ती का इस्तेमाल करने से हमारे गमले की मिट्टी भी जो जो है दोस्तों वो एसिडिक बनी रहती है। तो इसलिए हम लोग पंद्रह दिन में एक बार चाय पत्ती का भी इस्तेमाल करना ज़रूरी ही समझेंगे। के इस्तेमाल से हमारे पौधे में बहुत ही अच्छी ग्रोथ आएगी। तो चलिए मैं आप सभी को बताती हूँ कि आपको कैसे अपने पौधे में इसका इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले जो है दोस्तों मैंने आप सभी को जैसे कि बताया कि आपको समय समय पर गुड़ाई करते रहना है। तो इस तरह से सबसे पहले आप अपने पौधे की अच्छे से गुड़ाई कर ले। आपको ज़्यादा गहरी गुड़ाई नहीं करना है दोस्तों, नॉर्मल गुड़ाई करना है। इस तरह से एक से डेढ़ इंच की गुड़ाई कर लेना है। और गुड़ाई भी आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करें कि आप शाम के समय ही गुड़ाई करें। से जो है दोस्तों आप अच्छे से गुड़ाई कर लें और गुड़ाई करने के बाद जो है दोस्तों आप मिट्टी को पूरे ही अच्छे से एकदम भुरभुरी बना ले। भुरभुरी मिट्टी रहेगी तो हमारा पौधा जो है वो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ कर पाता है, उसके रूट्स बहुत ही अच्छे से ग्रोथ कर पाते हैं। तो इसीलिए समय समय पर जब भी आप गुड़ाई करें तो अपनी मिट्टी को इस तरह से पूरे ही भुरभुरी बना लें। और इस तरह से जो है दोस्तों आपको भुरभुरी करने के बाद क्या करना है, इस तरह से बीच में थोड़े से इस तरह से गड्ढा करके जगह करना है। और इस तरह से जगह बनाने के बाद जो है दोस्तों चलिए मैं आप सभी को बताती हूँ कि आपको कितने क्वान्टिटी में इसका कितनी क्वांटिटी में जो है दोस्तों आपको इसका इस्तेमाल करना है। और ये फ्रेश चाय की पत्ती है दोस्तों, आप इसके जगह पे उबली हुई सूखी चाय की पत्ती भी ले सकते हो। तो आपको क्या करना है, यहाँ मैं चम्मच की सहायता से आपको मेज़र करके बता रही हूँ। तो इस तरह से जो है दोस्तों ये एक चम्मच जो है फ्रेश चाय की पत्ती हमारे पौधे के लिए काफ़ी है। फ्रेश चाय की पत्ती का जो है दोस्तों आपको ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। आप उबली हुई सूखी चाय की पत्ती का इस्तेमाल कर रहे हो तो आप उसमें क्वांटिटी में कम ज़्यादा भी करोगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आप फ्रेश चाय की पत्ती का इस्तेमाल कर रहे हो तो आप क्वांटिटी में ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं करना, आप एक चम्मच करके अपने गमले में दे देना। ये जो मेरा गमला है दोस्तों ये दस इंच का गमला है, तो दस इंच के गमले के लिए जो है दोस्तों एक चम्मच काफ़ी है। और ये हल्दी पाउडर जो है दोस्तों ये हल्दी पाउडर भी हम लोग एक चम्मच इस तरह करके दे देंगे। अगर कोई भी फंगस वगैरह कुछ भी लगा है दोस्तों तो हमारे पौधे को जो है दोस्तों इसकी इम्यूनिटी को ये बूस्ट करेगा, तो फिर कीड़े मकोड़े या फिर फंगस से लड़ने को हमारे पौधे को सहायता मिलेगी। तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, इस तरह से डाल के और अच्छे से फिर मिट्टी को मिला देंगे। और मिलाने के बाद जो है दोस्तों हम लोग इसमें पानी दे देंगे। और पानी आपको कितना देना है दोस्तों, उतना ही देना है जितना जो है आपका गमले का मिट्टी सोख ले, क्योंकि अगर आप ज़्यादा पानी दोगे तो क्या होगा, ये जो हमने हल्दी पाउडर डाला हुआ है ये जो है दोस्तों बह के ड्रेनेज से निकल जाएगा। तो आपको ज़्यादा पानी नहीं देना है, आपको उतना ही पानी देना है जितना जो है आपका गमले की मिट्टी सोख ले। इस तरह से यहाँ पानी दे दूंगी और एकदम हल्की हल्की पानी दूंगी दोस्तों। और मैं अभी शाम के टाइम पे ये fertilizer का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप भी जो है दोस्तों शाम के टाइम पे ही इसका इस्तेमाल करो तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो शाम के टाइम पे इस्तेमाल करना, उसके बाद आप हल्की पानी देना, उसके बाद जो है दोस्तों मॉर्निंग में आप पूरे भरपूर मात्रा में इसमें पानी दे देना। इसी तरह से जो है दोस्तों मैं अभी अपने सारे ही गमले में करने वाली हूँ, क्योंकि ये प्रोसेस किया हुआ जो है दोस्तों मेरा ऑलरेडी पंद्रह से बीस दिन हो चुका है और मेरे पौधे में आप रिजल्ट देख सकते हैं कितना ही अच्छा रिजल्ट आ रहा है। बहुत ही अच्छा जो है दोस्तों मेरे पौधे से न्यू न्यू सूट्स आ रही है। जो पौधे जो है दोस्तों बिल्कुल भी खराब हो चुके थे, एकदम उसमें कोई भी ग्रोथ नहीं हो रही थी, वो भी पौधे में बहुत ही अच्छी रिजल्ट मैं देख पा रही हूँ। देख सकते हैं बस मैंने यही काम किया हुआ था अपने पौधे में और मेरा पौधा जो है दोस्तों कितना ही अच्छा एकदम रिजल्ट दिया हुआ है। इसलिए मैं दोबारा जो है दोस्तों अपने पौधे में अभी इस काम को करने वाली हूँ, क्योंकि गर्मी जो है दोस्तों अभी बहुत ही ज़्यादा दिन तक रहने वाली है। तो हमारा पौधा अगर अभी से ही उसके लड़, उसको लड़ने के लिए सक्षम होगा तो हमारा पौधा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होगा और अच्छी खासी गर्मी में भी फ्लावरिंग करेगा। तो इस तरह से जो है दोस्तों मैं अपने पौधे में काम कर रही हूँ, आप भी इस तरह से पौधे में काम कर सकते हो और आपका भी पौधा जो इस तरह का है वो भी बहुत ही अच्छी ग्रोथ करने लगेगा और एकदम हेल्दी हो जाएगा और बहुत ही अच्छे से जो है दोस्तों घना हो जाएगा। तो मेरी इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी दोस्तों तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप इस वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।